हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। फ्रेंड, मैं राजेश सोल्ड आपका स्वागत करता हूँ हमारे YouTube channel British English classes के एडिटोरियल सेशन में। आज के सेशन में हम सीखेंगे कि कैसे हम न्यूज़पेपर की सहायता से हम अपनी इंग्लिश को स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं, ना सिर्फ हम अपनी ग्रामर को, ग्रामर के साथ साथ वोकैब को भी इन्हेंस कर सकते हैं। सो आइए एडिटोरियल स्टार्ट करते हैं। जो एडिटोरियल है वो लिखा गया है यूएस के बारे में लिखा गया है कि कैसे यूएस की जो सेना है, कैसे यूएस का जो ट्रूप है अफगानिस्तान में अभी तक था, वो यूएस अपनी सेना को बाहर निकाल रहा है। क्यों निकाल रहा है, उसके पीछे का क्या लॉजिक है, अभी हम जानेंगे। एडिटोरियल का जो हेडिंग है वो है Exiting Afghanistan. एग्जिट होता है बाहर निकलना, किसी से बाहर निकलता है, बाहर निकलते हुए कहाँ से निकलते हुए, अफगानिस्तान से बाहर निकलते हुए। और किसके बारे में एडिटोरियल लिखा गया, ऑन, ये लिखा गया यूएस ट्रूप पुल आउट, कि यूएस का जो ट्रूप है वो वहाँ से पुल आउट हो रहा है, इट मीन्स बाहर निकल रहा है। The US pull out, US का जो पुल आउट है विदाउट एनी सेटलमेंट, बिना किसी सेटलमेंट के लीव्स कर रहा है। लीव्स मतलब छोड़ के जा रहा है, किसको, तालिबान को। कैसा छोड़ के जा रहा है, स्ट्रोंगर। इट मीन्स तालिबान को और ज्यादा स्ट्रोंगर वे में छोड़ के जा रहा है। यूएस का पुल आउट करना बिना किसी सेटलमेंट के अफगानिस्तान से, इससे क्या होगा, तालिबान और ज्यादा स्ट्रोंग हो जाएगा। बाय अनाउंसिंग दैट, अनाउंस करते हुए, बाय एक प्रीपोजिशन है, प्रीपोजिशन के बाद में अगर आप वर्ब यूज कर रहे हो तो जिडेंट का रूप ले लेता है, एक नाउन का काम करेगा। बाय अनाउंसिंग दैट, यह अनाउंस करते हुए, क्या अनाउंस करते हुए, यह अनाउंस करते हुए दैट की ऑल यूएस ट्रूप्स, कि यूएस के सारे जो ट्रूप्स हैं वुड बी पुल्ड आउट, उनको निकाल लिया जाएगा, पुल आउट कर लिया जाएगा। कहाँ से, अफगानिस्तान से। कब तक कर लिया जाएगा, बाय सितंबर 11, 11 सितंबर तक यूएस का जो भी ट्रूप है अफगानिस्तान में उसको पुल आउट कर लिया जाएगा। यह अनाउंस करते हुए प्रेसिडेंट जो बाइडन, जो प्रेसिडेंट है यूएस के जो बाइडन, हैज इफेक्टिवली, उन्होंने इफेक्टिव वे में upheld the spirit, it means उसने अपने प्रॉमिस को बनाए रखा है। कौन सा प्रॉमिस था, ये प्रॉमिस था of the Trump Taliban deal. Trump और तालिबान के बीच में जो डील हुई थी उस डील को इन्होंने बनाए रखा है। रादर देन के बजाय, किसके बजाय, डिफाइंग इट, इसको मना करने की बजाय एडिटोरियल में क्या कहना चाहता है राइटर, कहना चाहता है कि यह अनाउंस करते हुए कि यूएस की जो ट्रूप है उसको निकाल लिया जाएगा अफगानिस्तान से 11 सितंबर तक, तो ऐसा अनाउंस करते हुए प्रेसिडेंट जो बाइडन ने अपना जो प्रॉमिस था, कौन सा प्रॉमिस, जो ट्रंप ने किया था प्रॉमिस तालिबान के साथ में, उसको बनाए रखा है, उसको हाई स्पिरिट में रखा है, के बजाय इसको डिनाई करने के बजाय, इसको डिफाई करने की बजाय। आगे देख लेते हैं। इन द एग्रीमेंट, जो भी एग्रीमेंट हुआ था, इन द एग्रीमेंट जो भी एग्रीमेंट हुआ था किसके बीच में था, बिटवीन, बिटवीन के साथ में एंड आ, जा, आ जाता है। इन द एग्रीमेंट, एग्रीमेंट में जो एग्रीमेंट हुआ था बिटवीन द ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन के बीच में और जो इंसर्जेंट है, इंसर्जेंट जो भी उतर उपद्रवी जो ग्रुप है, जो भी तालिबान की अगर बात करें, उनके बीच में जो भी डील हुई थी, जो अग्रीमेंट हुआ था, उस अग्रीमेंट में, और ये कब हुआ था? इन फैब फैब 2020 में एग्रीमेंट हुआ था। यूएस ट्रूप्स यूएस की जो ट्रूप्स है यूएस की जो सेना है वर शेड्यूल्ड उसका शेड्यूल किया गया था, यानी कि वो निकल जाएगी। कब किया गया था? पुल आउट बैक कि यूएस की जो सेना है, उसको शेड्यूल किया गया था कि उसको पुल बैक कर लिया जाएगा। बाय मई फ़र्स्ट एक मई तक उसको वापस वहाँ से बुला लिया जाएगा, अफ़गानिस्तान से निकाल लिया जाएगा। इन रिटर्न और इसके रिटर्न में क्या मिलेगा? इन रिटर्न इसके रिटर्न में फॉर the Taliban assurance और ये था तालिबान का एक एश्योरेंस था। तालिबान ने एक एश्योर कराया था कि आप यहाँ से अपनी ट्रूप को निकाल लो, कब तक निकाल लो? बाय मई फ़र्स्ट तक। तो उन्होंने एक एश्योरेंस भी दिया था एश्योरेंस था, यह था कि दैट की दे वुड नॉट लेट कि वो नहीं करने देंगे किसको? टेररिस्ट ग्रुप को। कौन से ग्रुप है? सच सच के कौन से ग्रुप है? जैसे अलकायदा की अगर बात करें या फिर इस्लामिस्ट इस्लामिक स्टेट ऑपरेट की बात करें ऑन अफगान सोइल, अफगान, अफ़गानिस्तान की धरती पे। एक्चुअली था क्या ये? जो अग्रीमेंट हुआ था किनके बीच में हुआ था? ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन के बीच में हुआ था और जो भी इंसर्जेंट ग्रुप है उनके बीच में हुआ था, तालिबान के बीच में हुआ था और ये हुआ था फरवरी 2020 में हुआ था। यूएस ट्रूप्स और जिसमें ये डिसाइड किया गया था यूएस अपनी सेना को यहाँ से निकालेगा। फ़र्स्ट ऑफ़ मे तक यूएस अपनी सेना को अफ़गानिस्तान से बाहर निकालेगा और उसके बदले में तालिबान ने यह आश्वासन दिया था कि वो कोई भी जो टेररिस्ट ग्रुप है, जैसे कि अलकायदा हुआ या फिर आईएसआई हुआ, इनको अफ़गानिस्तान की सोइल पे पनपने नहीं देंगे। ओके आगे है when Mister Biden ordered a review जब मिस्टर बाइडन ने ऑर्डर दिया एक रिव्यू करने का कि इस चीज़ को रिव्यू किया जाएगा, किस चीज़ को रिव्यू किया जाएगा? ऑफ़ द यूएस अफ़गानिस्तान की स्ट्रेटेजी यूएस और अफ़गानिस्तान की स्ट्रेटेजी को रिव्यू किया जाएगा जब मिस्टर बाइडन ने ऐसा ऑर्डर दिया। देयर वॉज़ स्पेकुलेशन कुछ ऐसी भी अटकलें थी, कुछ ऐसी भी धारणाएँ थी। स्पेकुलेशन होता है, अटकलें होना, कुछ ऐसा भी आइडिया लगाया जा रहा था दैट की ही वुड नॉट कि वो नहीं करेगा डिले नहीं करेगा, किस चीज़ को डिले नहीं करेगा? He would not delay the pull out कि वो अपने पुल आउट को डिले नहीं करेगा एटलीस्ट कब तक? डिले नहीं करेगा, कब तक नहीं करेगा? Until at least until there was a political settlement it means मतलब ऐसा कुछ स्पेकुलेशन किया जा रहा था क्यों, कब किया जा रहा था? जब मिस्टर बाइडन ने ऑर्डर दिया कि वो रिव्यू करेगा यूएस अफ़गानिस्तान स्ट्रेटेजी को, तब एक ऐसा स्पेकुलेशन किया जा रहा था, एक ऐसी आ, एक अटकलें लगाई जा रही थी कि वो ही वुड नॉट डिले कि वो डिले नहीं करेगा पुल आउट करने में एटलीस्ट कब तक डिले नहीं करेगा? जब तक कोई भी पॉलिटिकल सेटलमेंट नहीं हो जाती। किसके बीच में? अफ़गानिस्तान की जो गवर्नमेंट है उसके बीच में और तालिबान के बीच में। आगे बट ही चोज लेकिन उन्होंने क्या किया? उन्होंने चूज़ किया। क्या चूज़ किया? एन ऑर्डरली पुल आउट कि वो निश्चित रूप से, एक सुनिश्चित रूप से पुल आउट के लिए उन्होंने चूज किया कि वो तो पुल आउट ही करेंगे। ओके, द रिमेनिंग ट्रूप्स, जो बची हुई जो ट्रूप्स है, जो रिमेनिंग ट्रूप्स है ऑफिशियली वो लगभग कितना है, ढाई हजार के आसपास है। ओके, और ये जो रिमेनिंग ट्रूप्स है विल स्टार्ट लीविंग, वो स्टार्ट कर देंगे। क्या करना स्टार्ट कर देंगे? छोड़ना स्टार्ट कर देंगे। किसको? अफगानिस्तान को। कब से स्टार्ट कर देंगे? ऑन मई फर्स्ट, एक मई से अफगानिस्तान को छोड़ना स्टार्ट कर देंगे। लगभग जो 2500 के आसपास जो रिमेनिंग ट्रूप्स है यूएस की, वो अफगानिस्तान को छोड़ना स्टार्ट कर देंगे फर्स्ट ऑफ मई से, विद ए फुल विड्रॉल। और जो फुल विड्रॉल है यानी कि सारी जो सेना है यूएस की वो वहां से निकल जाएगी। कब तक निकल जाएगी? बाय सितंबर 11, 11 सितंबर तक यहां से निकल जाएगी। बिसाइड्स के अलावा, बिसाइड्स क्या होता है, इसके अलावा द यूएस ट्रूप, जो यूएस की जो ट्रूप है the thousand of coalition troops, इसके साथ में और सारे यूएस की जो ट्रूप है उसके साथ साथ में बहुत सारे कोलेशन में भी इनके साथ में ट्रूप है। कोलेशन मतलब इनके साथ में और भी ट्रूप्स है, और भी सेनाएं हैं। और ये किसके अंडर में? अंडर द नाटोज कमांड, ये नाटो के कमांड के अंडर में है। ना सिर्फ यूएस की ट्रूप, यूएस के साथ साथ और भी कोलेशन वाली ट्रूप्स है। और ये जो कोलेशन है वो किसके अंडर में है, किसके कमांड में है? नाटो के कमांड में है। और ये these troops, और ये जो ट्रूप है are also expected to pull back, ऐसा एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि ये भी यहाँ से निकल जाएंगे। ना सिर्फ यूएस की ट्रूप, यूएस के साथ साथ जो भी और कोलेशन ट्रूप है वो भी यहाँ से निकल जाएंगे। कब तक निकल जाएंगे उससे भी एक्सपेक्ट किया जाएगा पुल बैक के वो भी निकल जाएंगे अलॉन्ग विद द अमेरिकन। जैसे अमेरिकन वाले निकलेंगे, जब जैसे अमेरिकन की जो ट्रूप है वो निकलेगी, साथ के साथ जो नाटो का कमांड है, नाटो के अंडर में है, वो भी यहाँ से निकल जाएंगे। Mister Biden push, mister Biden का जो ट्राई है, जो भी पुश है कि रिवाइव करने का पीस को, पीस कौन सी है, जो पीस टॉक को, और ये टॉक किसके बीच में हो रही है, बिटवीन के साथ में ऐड आ जाता है। सो मिस्टर बाइडन का जो कोशिश है कोई वो रिवाइव करे पीस टॉक को, किनके बीच में, अफगानिस्तान गवर्नमेंट और तालिबान के बीच में, has hit a road block. तो उसमें एक रोड ब्लॉक आ गया, उसमें एक अवरोध आ गया है। मतलब मिस्टर बाइडन का जो ट्राई था, ट्राई किस चीज का ट्राई था, रिवाइव करने का, किस चीज को, पीस टॉक को, और दोनों के बीच में हो रही थी, किसके बीच में हो रही थी, अफगानिस्तान गवर्नमेंट और तालिबान के बीच में। तो ये उसका ट्राई था, has hit a road block, तो उसमें एक गतिरोध आ गया है। क्या गतिरोध आ गया, आगे हम देखेंगे। ए यूएस इनिशिएटेड, एक जो यूएस ने इनिशिएट किया था, US UN led regional peace conference, एक पीस कॉन्फ्रेंस है जो यूएस ने इनिशिएट किया था, यूएस ने स्टार्ट किया था और इसको लेड किया जा रहा था यूएन के द्वारा। ओके, एंड ये जो पीस कॉन्फ्रेंस है इज शेड्यूल्ड, उसको शेड्यूल किया गया टू टेक प्लेस, कि वो किया जाएगा, इसको अरेंज किया जाएगा इस पीस कॉन्फ्रेंस को अंकारा में, अंकारा मतलब तुर्की में किया जाएगा। कब किया जाएगा? ऑन अप्रैल 24 को। तो इट मीन्स एक पीस कॉन्फ्रेंस था जो ऑर्गेनाइज किया जाना था ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अप्रैल को अंकारा तुर्की के अंदर। ओके, और जिसको इनिशिएट किया था यूएस ने और लेड किया गया यूएन के द्वारा। अब उसमें क्या हुआ, बट द तालिबान, लेकिन जो तालिबान है हैव मेड, उसने किया क्या किया, मेड इट क्लियर, लेकिन तालिबान ने ये क्लियर कर दिया कि क्या क्लियर किया कि दे विल नॉट पार्टिसिपेट, कि तालिबान इसमें पार्टिसिपेट नहीं करेगा। एंड हैव थ्रेटन, और साथ ही साथ इसने धमकी भी दे दी टू स्टेप अप, कि वो बढ़ा देंगे, किस चीज को बढ़ा देंगे, अटैक्स को बढ़ा देंगे। क्यों बढ़ा देंगे, इफ द यूएस, अगर US did not meet the May first withdrawal deadline. Okay, तो मतलब क्या है इसमें, बट द तालिबान, लेकिन तालिबान ने ये क्लियर कर दिया, ये जो पीस कॉन्फ्रेंस होनी थी उसी के बारे में आगे बताया गया, लेकिन तालिबान ने ये क्लियर कर दिया कि वो इस पीस टॉक में पार्टिसिपेट नहीं करेगा और साथ ही साथ ये भी धमकी दी अगर यूएस ने अपना प्रॉमिस नहीं निभाया कि एक मई को वो यहाँ से विड्रॉ करना स्टार्ट कर देगा, अगर यूएस ने अपना प्रॉमिस नहीं निभाया तो जो तालिबान है वो अटैक बढ़ा देगा। अटैक को क्या करेगा, स्टेप अप कर देगा। किसके अगेंस्ट करेगा, यूएस की आर्मी के अगेंस्ट, यूएस के ट्रूप के against. It is not clear, यह स्पष्ट नहीं है, क्या स्पष्ट नहीं है कि वेदर कि द पीस कॉन्फ्रेंस की जो पीस कॉन्फ्रेंस है will go through without the Taliban participation. अब ये स्पष्ट नहीं है कि यूएस की की जो पीस कॉन्फ्रेंस है अभी जो इनिशिएट की है, की जानी है कि क्या वो जाएगी, क्या वो पॉसिबल हो पाएगी, किसके बिना पॉसिबल हो पाएगी, बिना तालिबान के पॉसिबल हो पाएगी। And what it would achieve, और क्या निकलेगा if it goes without the Taliban. अगर ये, अगर ये जो मीटिंग है, जो भी कॉन्फ्रेंस अगर हो भी जाती है और इसमें अगर तालिबान पार्टिसिपेट नहीं करता है तो निकलेगा क्या है, इसका कोई रिजल्ट तो आना नहीं है। सो पहली बात तो यह है कि यह क्लियर नहीं है कि क्या तालिबान इसमें पार्टिसिपेशन करेगा, और सेकंड बात यह है कि अगर वो पार्टिसिपेशन करता है, अगर वो सॉरी पार्टिसिपेशन नहीं करता है तो उसके पार्टिसिपेशन के बिना इस जो पीस कॉन्फ्रेंस का क्या मीनिंग निकाला जाएगा। दिस लीव्स, ये छोड़ देता है किसको, the already shaking shaky Ghani government. So ये छोड़ के चला जाता है, किसको छोड़ देगा ये, जो शेकी, जो पहले से डगमगा डगमगाई हुई घनी की गवर्नमेंट है, in an even more precarious situation. It means जो घनी गवर्नमेंट है, जो वहां पे इलेक्टेड गवर्नमेंट है, इसको ये और ज्यादा बदतर हालात में छोड़ के चला जाएगा। आफ्टर सितंबर, सितंबर के बाद द गवर्नमेंट, गवर्नमेंट है जो विल बी लेफ्ट, रह जाएगी विद इटसेल्फ, अपने आप के साथ ही रह जाएगी on the battle ground, battle ground में अगेंस्ट द तालिबान, तालिबान के अगेंस्ट। इट मीन्स जो यूएस के ट्रूप है, वो यूएस का जो ट्रूप है वो तो यहाँ से निकल जाएंगे, यूएस की सेना यहाँ से निकल जाएगी। अब लास्ट में क्या होगा, सितंबर के बाद में जो गवर्नमेंट है Afghanistan की जो गवर्नमेंट है वो अकेली ही रह जाएगी तालिबान के अगेंस्ट लड़ने के लिए। फॉर now अभी के लिए मिस्टर घनी, जो मिस्टर घनी है, has held together the powerful section, कि मिस्टर घनी ने अभी तक तो इकट्ठा कर लिया जो अलग अलग पावरफुल सेक्शन है, अलग अलग जो सोसाइटी के या फिर और जो सेक्शन है उनको अभी तक इन्होंने इकट्ठा किया हुआ है। ऑफ द स्टेट, उसमें कौन कौन सा स्टेट के एंड सोसाइटी के, किसके अगेंस्ट किया हुआ है, तालिबान के, at least in the provincial capital. Capital में अभी तक जो मिस्टर घनी है उन्होंने ऑल टुगेदर किया हुआ है स्टेट को और सोसाइटी को। कौन सी स्टेट और सोसाइटी के जो भी तालिबान के अगेंस्ट है उनको अभी तक इन्होंने बांधे रखा है, इकट्ठा खड़ा रखा है। बट वंस, लेकिन एक बार अमेरिका गॉन, अगर एक बार अमेरिका चला गया, द बैलेंस ऑफ पावर, जो बैलेंस है पावर का इन द स्टेलमेटेड कंफ्लिक्ट, जो अवरोध में कंफ्लिक्ट है, कुड शिफ्ट, वो कहाँ पे शिफ्ट हो जाएगा, डिसाइसिवली, निश्चित रूप से in the favour of Taliban, Taliban के फेवर में चला जाएगा। यहाँ पे राइटर ने कहा कि अगर एक बार यहाँ से अमेरिका छोड़ के इनको चला गया तो उसके बाद क्या होगा, अगर अमेरिका चला गया तो डेफिनेटली सी है जो पावर है वो सारी की सारी शिफ्ट हो जाएगी तालिबान के हाथों में। इन द रिसेंट पास्ट, अभी की रिसेंट अगर पास्ट की अगर बात करें, whenever the Taliban overran cities, whenever जब कभी जो तालिबान के ओवर, तालिबान ने ओवरटेक किया है या फिर ओवरटेक किया है सिटीज का इन द पास्ट ईयर, अगर पिछले कुछ पास्ट की अगर बात करें, जब जब भी तालिबान ने ओवर ओवरटेक किया है सिटीज का, जब भी तालिबान ने आ, क्या बोलेंगे उसको हम लोग, जब भी तालिबान ने कब्जा किया है सिटीज पे कब्जा किया है, तो यूएस की जो एयर पावर है इसने बड़ा ही क्रूशियल रोल प्ले किया था इन ड्राइविंग देम बैक, उनको वापस खदेड़ने में। मतलब जब भी तालिबान ने अफगानिस्तान के किसी पर्टिकुलर एरिया पे कब्जा किया है तो उस समय पे यूएस की जो पावर है वो निकल के आई और इनको वापस वहां से भगा दिया। द कंट्री, जो कंट्री है, is already witnessing a serious targeted killing of journalist, activist and other civilian society members oppose to the Taliban. और जो कंट्री है वो ऑलरेडी वो देख चुकी है, क्या देख चुकी है, बहुत ही विटनेसिंग बन चुकी है वो, एक सीरीज को उन्होंने विटनेस किया है, कंट्री ने एक सीरीज को देखा है। सीरीज कौन सी थी ये, जिसमें टारगेट किया गया था और मारा गया, बहुत सारे जर्नलिस्ट को मारा गया, एक्टिविस्ट को मारा गया और अदर सिविल सोसाइटी के मेंबर को मारा गया जो भी तालिबान के अगेंस्ट थे, उन सभी को मारा गया है। देश ने ऐसा देखा है। दिस डज नॉट मीन, इसका मतलब यह नहीं कि the government is on the verge of collapse, तो इसका मतलब यह नहीं कि जो गवर्नमेंट है तालिबान की वो अभी कोलैप्स पे है, इट मीन्स वो अभी ढहने वाली है। द यूएस, जो यूएस है हैज प्रॉमिस्ड, यूएस ने प्रॉमिस किया है दैट कि यूएस ने प्रॉमिस किया है कि it would continue remote assistant to the government, right. तो साथ में यूएस ने यह भी प्रॉमिस किया है कि वो दूर बैठ के भी अफगानिस्तान की जो गवर्नमेंट है उसको कंटिन्यू असिस्टेंट प्रोवाइड कराएगा, हेल्प प्रोवाइड कराएगा। द रोल, जो रोल है of the regional player, regional player का जो रोल है सच एज जैसे कि China, India, which have shared interest, जिन्होंने अपना इंटरेस्ट दिखाया है In a stable Afghanistan government में विल ऑल्सो बी क्रूशियल, वो भी क्रूशियल रोल प्ले करेगा इन डिसाइडिंग करने में कंट्री के फ्यूचर को। ओके, तो ना सिर्फ यूएस, यूएस के साथ साथ और जो मेन प्लेयर है रशिया, चाइना, इंडिया, जिन्होंने इंटरेस्ट दिखाया कि जो चाहते हैं कि अफगानिस्तान में एक स्टेबल गवर्नमेंट बने, तो इनका भी एक क्रूशियल रोल रहेगा डिसाइड करने में कंट्री के फ्यूचर का। But one thing is certain, लेकिन एक बात तो निश्चित है, यूएस जो यूएस है despite all its military might, अपनी ऑल जो इसके पास में जो इतना बड़ा जो शक्तिशाली मिलिट्री माइट है, शक्ति है, हैज लॉस्ट, लेकिन एक बात तो निश्चित है कि यूएस हैज लॉस्ट, यूएस ने खो दिया है द वार, इस लड़ाई को खो दिया है, इट्स विड्रॉल, क्या करते हुए, जब इसने विड्रॉल किया विदाउट एनी सेटलमेंट, बिना किसी सेटलमेंट के, over the peace road map, बिना किसी, अ, जो पीस रोड मैप तैयार किए, अब यूएस जो छे-, छोड़ के इसको जा रहा है, सो इससे एक बात तो क्लियर है कि ये छोड़ के जा रहा है, किसको लीव्स कर रहा है, तालिबान को और ज्यादा स्ट्रोंग बना के जा रहा है और यहाँ की जो गवर्नमेंट है उसको वीक बना के जा रहा है। And this is an ominous sign, और ये जो एक साइन है वो कैसा है, बहुत ही नेगेटिव साइन है। So friend, it was all about the editorial. I hope कि हमने काफी कुछ सीखा है यहाँ से। Thank you, thank you very much. And इसका जो वोकैब है वो देख लेते हैं। पुल आउट करना, निकाल देना, एंड डिफाई करना, मना करना, स्पेकुलेशन होता है, अनुमान लगाना, शेकी, शेकी होता है जो, अ, स्टेबल गवर्नमेंट ना हो, जो हिलने डुलने वाली गवर्नमेंट हो, उसके लिए शेकी का यूज करेंगे। ना सिर्फ गवर्नमेंट के लिए, किसी के लिए भी यूज कर सकते हो। एंड प्रीकेरियस, संकटपूर्ण में, एंड ऑवरेन होता है किसी चीज पे अधिकार कर लेना, किसी की दूसरे की प्रॉपर्टी पे अधिकार कर लेना, या फिर, अ, दूसरे स्टेट पे अधिकार कर देना। ओके, एंड ओमिनस, ओमिनस होता है अशुभ। So have a good day, thank you, thank you very much.